असलाम अलेकम इस वक्त जो हम लोग कॉंसर्ज उनिवर्स्टी के ओफिचल वजसाइट के उपर मौझूद हैं और हम लोग यहाँ पर इसलिए हैं ताकि हम लोग जो है अपलाई कर सकें जी हाँ आप लोग बिल्कुल ठीक सुने हैं उनिवर्सटी ने जो है अपनी जो है युनिवर्सटी की जारी है इस वीडियो में आप लोगो मुकमल अपलाई करके और आखर तक जो है अप्लिकेशन सब्मिशन तक मुकमल तफसील से बताऊंगा आपको करके दिखाऊंगा हर एक चीज़ आप लोग कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगी आप लोग अगर य चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लें क्यूंकि इन्फर्मेटिव वीडियो का एक जो तुफान आए हुआ है उसकी सारी अपडेट्स आप लोगों को फौरी तोर पर मिल सकें तो यहां पर जोग अपलाई करने लगे हैं फर्स अफाल हमने इमेल इंटर कर देने मैं यहां पर अपना इमेल एक इंटर कर देता हूँ इसके बाद अगले फिल्ड में इंटर्यूर नेम है तो यहां पर अपना नेम आपने पुट कर देने मैं यहां पर अपना नेम पुट कर देता हूँ इंटर्यूर लागिन है यहां पर आपने क्या और कनियों का सिर्फ पर सिर्फ आपका होगा मैंने यह जो है पुट कर दिया है इसके लावाद देख आगे क्या होता है यहां पर पासवर्ड आप लोगों ने अपने पुट करना है पासवर्ड आप लोगों अपनी मर्जी से यहां पर लगा सकते हैं वह पासवर्ड लगाना FAT40K इसको आप लोग ने यहाँ पर इंटर कर देना है और आप लोग ने Get Register के उपर यहाँ पर कलिक कर देना है आप लोग देख सकते हैं हमारा Sign Up जो है वो Successfully हो चुका है आप जो हमारे Account है वो जहाँ पर क्रियेट होगा लेकिन अभी तक हमारे अप्लाई नहीं हुआ क्योंकि अभी तक जो है उसके लिए हम लोग ने अप्लाई करना है Concert University ने हमें Welcome कहा है बड़े अच्छे तरीके से Welcome कहा है और साथ में कहा है कि भई यह जो लिखा हुआ है यह सारा पढ़ लोग खेर हम लोग पढ़ लेते हैं आप लोगोंने लाजमी पर्ड़ने में आप लोगों कुछ सास्थ बता भी देता हूं कि University जो है क्या कह रही है University यह कह रही है कि भई यह अप्लिकेशन जो हैं वो सिर्फ और सिर्फ और अल्ले इन एकसेप्ट होंगी किसी से भी बाइफिकेशन एकसेप्ट नहीं होगी इसके लाब यह जो है अगर कोई भी इन्फरमेशन गलत पुट की तो आप लोगों का एडमेशन है वो कैंसल कर दि सकते हैं अंडर गेज़िट प्रोग्राम के लिए यहां पर मैट्रिक स्कोर 10 फीसाद इंट्रमीडिट स्कोर 40 फीसाद और 50 परसेंट एंटियस स्कोर कंसिडर होंगे अगर आप लोग जिस प्रोग्राम में अप्लाई करने के लिए अगर आप लोग इन तमाम बातों को जान सब्सक्राइब करने यहां पर पर सभडें मैं जल्दी से यहां पर अपनी डेट वर्थ को फिल कर लेता हूं आप लोगों ने अपनी जेंडर सेलेक्ट कर लेनी है अपनी जेंडर सेलेक्ट कर लेनी है डो मिसल आप लोगों ने सेलेक्ट करना है अपना जिस सूबे का है जहां का है और इसके लाब आप लोगों ने सीनाई से यहां पर पुट करना है इसके नीचे जो है फादर गार्डियन का जो है इसके नीचे फादर का या गार्डियन का जो है C&I से आप लोगों ने यहाँ पर पुट कर देना है और नीचे आप लोगों ने अपना मुबाइल नंबर पुट कर देना है, यहाँ पर इन्हों ने तो जो आप कोड भी लिखे हैं सारे तो पहले कोड यहाँ से आप लोगों ने खुद सेलेक्ट कर लेना है, मैं यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर मुबाइल नंब पूट कर देना है, यहांपर नीचे मेलिंग एडरेस है. तो सेमेज़ परमनेट एडरस के ओपर अगर आप लोग कलिक कर देनगे तो आपका यह ज़ाइधर आ जाएगा, अगर आप लोगों का एडरस कोई और है मतलब आपका जो परमनेट इडरस है, वो अलग क्योंकि यह तो आपका सेम नहीं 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 हो सकता यहां पर फिल हो गया है इसके बाद आप लोग एक दफ़ार नज़र घुमा करें सब को देख लें और अगर देख लिया है तो आप लोगों से यहां पर diffactor आप लोग लोगों से यहां पर फोटो मांगा जा रहा है आप लोगों आप लोगों को स सबसकती है तो आप लोगों ने category को सप्छकत करना है आप आप लोगों ने हो nे must अशकर दा ह relates है जो पिकcott के है यहां सर्फक्राइब करने चाहमसरgeb कोई और अश्यमम्र works आपने यहांपर पुट करने और आप लोगों की ज box ने आप लोगों ने हासल के थे matrix के अंदर बाया और save के उपर आप आप लोगने कलिक कर देना है ठीक है यहां से आप लोग्म वीयू कर सकते हैं आपनी पुट करदा इंफरमेशन का आप लोगने ठीक पुट की हैं यहां पर फlay इंृमिडर के उपर आते हैं तो यहां पर अगर अगर皇 आप्लोग के result का wait करें तो आप लोगों ने पहला खाना जो है इसको tick कर देने और इस के उपर आप लोग टिक करेंगे तो आप लोगों पास इस तरह सी information होंगी जैसे यहां से select degree है तो आप लोग यहां से अपने degree को select कर सकेंगे passing year उसके बार board subject और part two का roll number यहां पर put करना पड़ेगा part one के total marks part one के obtain marks अगर आप लोगों का part two का result का wait नहीं कर रहे तो आप लोगों ने simply यहां पर degree select करनी है इसके उपर इसको select नहीं करना इसको D select करके लेक्ना यहां से degree को select कर लेना है अपनी को यहां से मैं अपने degree को select करके passing year select करते हैं passing year सेलेक्ट करने के बाद लोगोंने save के उपर click कर देना है और इसको एक दफ़र देख लेना है यहां से view करके कि आप लोगोंने कुछ गलत तो नहीं लिख दिया अगर आप लोगों की फूर्टिन लाजमी देना पड़ेगा अगर आप लोग ने पहले दिया हुआ है तब भी ठीक है अगर आप लोग इंजिनेरिंग के बगहर किसी program admission ले रहे हैं तो आप लोग ने direct यहां से save के उपर click कर देना है यहां यह नीचे program choice के उपर चले जाना है ठीक है तो पहले देख लेते हैं अगर आप लोग ने हिस्सा ले रहे हैं तो आप लोग ने यहां पर yes के उपर click कर देना है अगर आप लोग पहले किसी आप लोग ने यहां पर पुट कर देनी है एवन दो आप लोग ने यहां पर save के उपर click कर देना है अब हमारा program choice आगे प्लीज क्लिक हैर पर program choice अडमिशन प्रोसेसिंग फी अप टू फाइव प्रोग्राम चैसे इस आरस 2000 और अडिशनल प्रोसेसिंग प्रोसेसिंग फी अपर 2000 विल बी चार्ड पर प्रोग्राम चैसे इन डिपार्टमेंट आप आर्टिटेक्टर ने यह कहा है कि प्रोग्राम चैसे की इसके लाव आर्टिटेक्टर वालों को जी 2000 रुपए का अलग से टीका लगेगा प्लीज क्लिक हैर फार प्रोग्राम डिटेल्स अगर आप लोगों को प्रोग्राम की डिटेल चाहिए कौन से कैंपस में कौन सा प्रोग्राम ओफर हो रहा है उसके ल आप लोगों चाहिए लिए चैसे में यहां पर कर लेते हैं और अब लोगों करने हैं इसके निदी यह ने लिखा है टोटाल अद्मिशन प्रोसेसिंग चार्जिस 2000 आप लोग ने देने हैं save and next के उपर जो आप लोगों ने click कर देना है इसके बाद आ जाते है labor quota तो अगर आप लोग अप्लाई करना चाहरें labor quota में तो आप लोग यहाँ पर apply कर सकते हैं आप लोगों को हो सकता है फी कंसेशन वगारा मिलें आप लोग अगर labor quota में apply कर रहे हैं तो इसको यहाँ पर जिस क्लिक कर देना है क्लिक करेंगे तो यह सारी information नीचे आ जाएंगे इसको save और मुव के उपर उस तरह क्लिक कर लेने में टाइम जाया नहीं करता आगी मुव पर तो save and move next के उपर क्लिक कर दिया इसके बाद upload documents वाल सेक्शन आ जाता है upload documents में आप लोगों को अपने सारे documents upload करने कहा जा रहा है जिसमें उन्होंने का है कि 2mb से ज्यादा का size नहीं हो रहा च जो भी आप लोग पास है उसको यहां पर upload कर देना है यहां पर जो है हमारे certificate होगारा की तुस्वीर अपलोड हो चुकी है और नीचे जाए end case result upload करना अगर आप लोगों के पास है तो आप लोग यहां पर कर दें इसके बाद आप लोगों next के उपर move कर लेना है next आप लोग को हमारा कैसे बता चला है तो आप लोग यहां से मर्जी जो select कर लें और यहां पर save के उपर आप लोग क्लिक कर देंगे हमारी 90% profile complete हो चुकी है इसके बाद आ जाते confirm admission piece आप लोगोने admission piece जमा करवानी है जमा करवाएंगे तो आप लोग की profile complete होगी और admission आप लोगों का आग इसको खोल कर देखने किसके अंदर क्या है किस किसम का चलान फार्म होता है जो आप लोगों को चलान फार्म है कुछ इस तरह कहोगा जो आप लोगों ने जमा करवाना होगा 2000 रुपे admission fee है और साथ-जाथ-जाथ नेशनल टेस्टिंग सर्वेस पाकिस्तान का भी NTS का भी ज प्रेस डेपोजेट डेपोजेट यहां पर आप लोगों ने चलान की जो है एक फोटू अपलोड कर देनी है इसके लावा नीचे NTS की डेटेल होगा सब को यहां पर पूट कर देनी है और save and move next की उपर आप लोगों ने कलिक कर देना है जिससे आप लोगों की प्रुपाइ पर डेपोजेट करवा कर कंफर्म करके यहां पर सारी डेटेल दर्च करके और NTS चलान का एक फोटू और एक जो है दूसरे चलान का फोटू आप लोगों ने यहां पर अपलोड कर देना है और उसके बाद आप लोगों का जो है admission confirm हो जाएगा और उसके बाद आपके admission application submit हो झाल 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 झाल